हलो फ्रेंड्स यूनिवर्सल टेकनोलोजी फॉर ब्लाइंड मैं आप सबका स्वागत है मैं हूँ हाशेम और आज किस वीडियो में हम जैसे अप्लिकेशन को देखेंगे वो एक गीम की अप्लिकेशन है जिसका नाम है एकसिसिबल मेमोरी गीम और ये अप्लिकेशन आप प्ल एकसिसिबल मेमोरी मेमोरी और गेम की सपहलेंगे जी एएफेजन Q70 तो इस गेम में आपको जोड़ी बनानी है पिंद दो यह pry फाबग से अगर आप तो इसमें फिर अल्फाबेट जो चितर रहते हैं उनके लैटर से उनकी जोड़ी बनानी होगी और एक और इसमें मोड रहता है तो उसमें पेर्स बनाने पड़ते हैं एक जैसे ठीक है तो वो सब हम गेम में देख लेंगे क्लिक कर देता हूं इस पर अक्सेसिबल मेमरी गेम उपन नविगेशन ज्रावर वट तो इसमें हमें स्टार्टिंग में 10 सेकंड का टाइम मिलता है जल्दी से जो है चितर देखने के लिए टच करकर करके हम देख सकते हैं तो जल्दी जल्दी हमें देखना पड़ता है कि किस चित्र में क्या है और फिर सही जो है इसमें स्क्वेर बने हुए आर्ट उन्हें ओपन करना है ठीक है तो फिरसे इस गेम को तो चालू करूं मैं तो इतना टाइम मिला मुझे 10 सेकंड का यह देखने के लिए कि किस स्क्वेर के पीछे क्या है और अब मुझे सही सही उनकी जोडी बनानी है क्लियर सेटार सुनक नोज आप और उनकी एक दीपर देखते हैं सही जोडी बनानी है कार्ट थ्री कार्ट सिक्स रो थ्री सेलेक्टेट औरेंज रो थ्री कार्ट एड रॉट तो इसमें जैसे औरेंज है ठीक है तो औरेंज के से शुरू होता है ओ से तो ओ से जोड़ी बनाने है उसकी अभी इसमें ऐसा सिस्टम ऑन है वह उप्शन ऑन है कि यह जैसी हम सही पेर बना लेते हैं वह वापिस कार्ड टर्न हो जाते हैं इसलिए जो है इसमें टच करके नहीं बता पा रहा हूं मैं आपको अभ ओपन कर लिए होते हैं वो डिसेवर हो जाते हैं अब ही मैंने ओपन किया है अब मुझे एच से ढूना है एच फॉर हैन होती है तो यहाँ पे देखना है ठीक है तो एच फॉर हैन मिल गई है नहीं कार्ट प्रू स्वाइब है इसलेक्तब लिए इसलेक्ट थे रो फॉर फट अन्सी और प्रवार टो प्रूस अ है विए अ श्वह प्लूमें उनकाश कूल कोई इसलेक्ट छुछ अनल और फाल्टवि हम दृब में और उसले प्लेटर इसलेक्ट प्लेटा है तो अब मैं आपको पहले से सेटिंग दिखा देता हूँ फिर मैं और अच्छे से गेम समझा दूँगा क्योंकि ऐसे तो आपको समझ में नहीं आया होगा ठीक है तो यह टाइम में देने में हमें जल्दी अल्दी हम टच करके देखना है और फिर जो सही स्कुएर के नीचे जो जोड़ी है उनको मिलाना है ठीक है तो पहले सेटिंग देख लेते हैं फिर और इसके गेम के बारे मैं अच्छे से बता दूंग आपको तो सबसे पहला ऑप्शन है न्यूगेम तो वह में स्टार्ट लिए फ्राइंप करने की है तो यहां पर है गेम सेट अणा हम खेल रहे हैं और इसमें यह रहेगा कि अक्षर रहेंगे A, B, C, D, E, F, G, H Z तक और उनसे related जो तस्वीरे हैं वो रहेंगी और आपको उनकी जोड़ी बनानी होगी Second है Sample Images और इसमें जो है Animals भी रहेंगे और जो है Object भी रहेंगे तो उनकी आपको जोड़ी बनानी होगी जैसे अगर Elephant है तो उसकी जोड़ी Elephant से बनानी होगी Wheelchair है तो उसकी जोड़ी Wheelchair से बनानी होगी Create new game set Create new game set तो इसमें जो है आप अपने game set भी create कर सकते हैं लेकिन अभी तो वो option work कर नहीं रहा है और अगर मुझे ऐसा लगएगा कि हाँ उससे यूज किया जा सकता है और चलेगा अगर हो तो आगे की वीडियो में ज़रूर में उसके बारे में आपको बताऊंगा अगर आपको इनको चेंज करना है यह जो इसमें दो set दिये गए हैं Sample Images Sample Images Alphabet Set is current यह option मिल जाएगा more option गंदर उस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपको जो है इसमें यह वाला सेट हो जाएगा Sample Images ठीक है Manage pairs two of three Pairs को manage भी कर सकते हैं Delete three of three तो आप चाहें तो तस्वीर वगरे चेंज कर सकते हैं तो इन गेम साथ करने का ज़रूथ नहीं है अगर आप नया create करें तो उसमें हम पर ज़रू करके देखेंगे ठीक है Accessible memory game Save Back कर देते हैं यहां से Showing items 1 to 2 Card 2 Menu Menu New Game Game Sets यह देख लिया Settings Settings यह देख लेंगा हम Donate Donate Privacy Policy About Hide Menu Hide Menu Donate Settings Settings देख लेते हैं Sound Effects On Switch One of 5 Sound Effect जो गेम का Sound Effect है वो On है Voice Feedback Provide Voice Feedback When Touching a Card Off Switch Voice Feedback Providing Voice Feedback For Touching a Card तो अगर आप इसे On कर लेंगे तो गेम खुद आपको बताएगा कि आपने कौन सा कार्ड टच किया है ठीक है जैसे अगर आपने कोई कार्ड है उस पर क्लिक किया तो उसमें अगर एपल है तो वो बोल के बताएगा एपल अलफा बैटा कर लेटर है तो वो बढ़ के बताएगा ठीक है आपके TTS की जरूरूत नहीं रहा ही पढ़ने के लिए गेम बोर्ड है इस पर क्लिक करके देखेंगे हम नंबर ओफ पेर्स फोर है ठीक है एट परसेंट सी कंट्रोल इसका स्नीक प्रिव्यू तो जो हमें सुरू में टाय मिलता है आप चाहे तो उसे बढ़ा सकते है अभी 10 सेकंड सेट है तो यह जो स्नीक प्रिव्यू आप्शन के नीचे एक सी कंट्रोल है 17 परसेंट 17 परसेंट 17 परसेंट है अभी तो आप अगर इसे बढ़ाएंगे अभी तो हाइड मेन्यू इसे यहां से आप मेन्यू बार को हटा सकते हैं वैसे तो वह इक कौने में रहता है अगर अगर आपको से हटाना है तो उस पर क्लिक पर क्लिक करोगे तो वह खट जाएगा और लेफ्ट में गरन पर चला जाएगा बौर्ट बैक्ग्राउंड कलर आप चाहे तो बौर्ट का जो बैक्ग्राउंड कलर उसे भी चेंज कर सकते हैं ठीक है बस इते हैं ओप्शन थे यहां पर जो वैस फीग पर तो लएसेंसें कार्ड का बड़ का ओप्शन देख लेके तो पहला option है show all card play with the all card uncovered तो हम जब game खेलते हैं तो वो जब click करते तब पत्य पलटते हैं तब हमें पता चलता है उसके नीचे क्या है अगर आप इस option को on कर देंगे तो फिर वो पहले इसे ही सीधे रहेंगे तो फिर इसमें को कोई मतलब नहीं रहेंगा पर इसमें option दे या रखा है अगर आप कुछ चेंज करना हो तो आप इस पिर click करके जो है सारे cards को uncover कर सकते हैं Hide cards automatically after wrong selection when not set touch any card to hide the selected cards and continue the game on switch Hide card automatic तो यह option on है अगर आप कोई card गलत उसे click कर देते हो वह open हो जाता है गलत होता है सही प्यार नहीं होता है तो वह automatic ही बापिस cover हो जाएगा turn हो जाएगा तो इससे game मज़दार बना रहता है आपको पता नहीं रहता कि कौन सा card आपने जो है open किया था तो आप इसे off भी कर सकते हैं off करेंगे तो फिर उसमें यह रहगा card turn नहीं होगा तो आपको पता रहगा कि इसके पीछे कौन सा card है ठीक है और जब दूसरे card पर आप क्लिक करोगे तब वह जाके पल्टेगा तो जब आप दो सही जोड़ी बना लोगे तो वह गेम में से हट जाएंगे ठीक है डिसेबल बताएंगे वह तो on है आप चाहें तो off भी कर सकते हैं card frame thickness of the frame drawn around cards six four of five card frame thickness जो उसकी आप चाहें तो frame की रहा सकते हैं 30% slider परसेंट है भी C control change करना होगा आपको card colors five of five card colors तो आप चाहें तो card color भी change कर सकते हैं इसमें क्लिक में लेकर देख लेंगे us to a card background Color two of six तो card background color change लेंग सकते हैं आप frame heading techniques default color of card frames four of six जो card का frame है उसे भी change कर सकते हैं color उसका selected कार्ड फ्रेंग frame color of the card currently selected solve sorry Fig murder तो आपस में लगलग card हैं जो हमको change कर सकते हैं SOLVED card जो हैं उनका color चोलर कर सकते हैं बैकृगरांध कलर मिष्चेνज कर सकते हैं तो यह सब यहां पर आप चेंज कर सकते हैं बेकर देंगा हम यहां से तो इस तो फोड़ से टाइम बढ़ा देता हूं मैं पहले आपको बताने क्लिए ठीक से स्नीक प्रिव्यू में जाकर ठीक है तो बाइस सेकंड टक का टाइम बढ़ा दिया है मैंने तो मैं अब आपको अच्छे से बता दूँगा कि गेम करना क्या है ठीक है अब अब 20 सेकंड मिलेंगे मुझे देखने के लिए मैं टच करके देखूँ किस पर क्या है पहले योगर्ट अब देखिए इनकी जोड़ी बनाने है कर टू रवान कार्ट फॉर रोट सलेक्ट हैं तो हैं किस से शुरू होता है ठीक है एच फॉर हैं होता है तो यहाप मैंने एच देख लिया था ठीक है और इस गेम में आप अपने मूव बीच देख सकते हैं तो दो मूव चले मैंने अब देखतें दूसरा कार्ट सेवन रो फॉर कालम वान सेलेक्ट डवल्यू रो फॉर कालम वान तो डबलू से कार्ट यह गलत कार्ड ओपन किया मैंने तो वापस वह पलट गया तो दूसरा कार्ड ओपन करके देख लिए तो य से क्या शुरू होता है अलफाबेट में तो योगर्ट इसमें गिम में जो दिया गया है उसमें वाई से होता है योगर्ट और योगर्ट है यहां तो अब C ढूणना है C for car, car मिल गई है अब C later ढूणना है क्या मिलके C और जब आप सही पेर बना लेते हो तो disable बताने लगता है जो हमने open कर लिए होते हैं कालम वा डिसेबल रो 2, card 6, row 3, disabled, row 4, card 6, selected wheelchair, row 3, card 7, row 4 यह गेम जीत लिया है हमने अब फिर से चल देले टूमेंगे अब देखते हैं तो c फॉर कार का निशान था हो यहां c ओड ठीक है तो यह भी सही है यह बी करेक्ट एकदम यह ब्लू फॉर वीलचेर होते डबलू ढूम लिया और यह क्या है योगर्ट योगर्ट तो यह गेम भी सकसेस्फुली और आपको दूसरा वाला इसकी हमें बोड़ा फिर्टा देता हूं उसलिए हम जाएंगे अब ही हम जो है अल्फाबेट से खेल रहे थे करेंट गेम सेट अलफाबेट तो हम सैंपल इमिजिस में जाएंगे और अब उपर उस पर क्लिक करेंगे सैंपल इमिजिस करेंट गेम सेट हो गए यह अब यहां से हम बैक करेंगे तो इसमें जोड़ी बनाने होंगी है तो पता चल गया मुझे इसमें यहां पर मुझे एक और आइस क्रीम ढूनने होगी सेंट्विच चाहिए आना है सेंट्विच भी मिल गई यह गलत है यह कितने मूव में हुआ 12 मूव लगे इसमें ठीक है तो प्ले अगें पर किलिक करेंगे और एक और आप्शन आपको चालू करके दिखा जेता हूं इसमें तो ओपन नविगेशन में जाएंगे सेटिंग में जाएंगे और यह जो आप्शन है तो वाइस फीडबैक अन कर दिया है मैंने ठीक है डग टरेंगे आपको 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 अधिय। तो आप देखिए मैंने वाइस फीडबेक आउन कर दिया है अब देखिए कार्ट पे जब क्लिक करों तो वह बताएगा मुझे और खुड़ा रहा है फुड़ी जब कर दिया रसीड़ीन और द्यवन पर तो रुद एक आप weapons एप साल इंड़ा जिराफ जिराफ और शाला जिराफ में पर अंब्रेला उब्रेला एंड़ाई जिया मुझे आपके दिया हो और धी हिर्म सानश कर्देख जिराफ द्रूब तो यह गेम भी कम्प्लेट हो गया और कितने मूव में किया आठ मूव में तो बस ऐसे यह गेम खेलना है इसी सा गेम है और आपकी मेमरी को यह चैलेंज करता है चैक करता है तो आप चाहे तो इससे देख सकते हैं इस गेम को खेल के कि आपको कोई भी चीज कितनी देर तक याद रहती है ठीक है और टाइम अगरे भी अजस्ट कर सकते है तो बाकी सब तो मैं इस वीडियो में आपको सब कुछ बता चुपा हूँ गेम के बारे में तो वीडियो में आपको कि वीडियो में आपको को बाह की बाह